One, two, three, let's go.
Hi guys, welcome और welcome back to my channel. I am Sudiksha. So guys, आज का वीडियो है room tour. जी हाँ <laughs> मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और नर्वस भी हूँ बिकॉज ये जो मेरा रूम है मैंने खुद से diy किया है। मैंने अकेले ने नहीं, मतलब मेरी मॉम और मैंने diy करके ये रूम को डेकोरेट किया है। इसमें कोई भी उतना एक्सपेंसिव चीज़ें आप सभी को नहीं मिलेंगी और प्लांट जो है वो भर भर के मिलेंगी बिकॉज मेरे घर में प्लांट का बहुत ज़्यादा शौक है। एक पूरा गार्डन डेडिकेटेड रूम है <laughs> प्लांट्स के लिए। सो या आज मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ। लेट्स गो। ठीक है, अब मैं करने वाली हूँ कैमरे को पीछा पीछे की तरफ और आप सभी को दिखाने वाली हूँ मेरा रूम कैसा दिखता है। ठीक है, so this is the entrance. यहाँ पे हम लोग एंटर करते हैं और एंटर करते ही यहाँ पे पहली चीज़ आप सभी को दिखेंगी ये मिरर। और यहाँ पे क्या क्या है मैं सारी चीज़ें दिखाती हूँ एक एक करके। आ, ये ऊपर जो है ना वो मैंने प्रिंट आउट करवाया है और ख़ुद से पेंट किया है ऐसे ऐसे करके। सो ये diy ही है। यहाँ पे लिखा है trust your soul, yes you should trust your soul. और मुझे ऐसे फेदर बहुत पसंद है, कैक्टस भी पसंद है, सो मैंने वो कर लिया। उसके बाद यहाँ पे पूरा कैसेट है, कैसेट को मैंने फैब्रिक पेंट जो होता है उसी से पेंट कर दिया है। So yeah it's looking beautiful beautiful. <laughs> So उसके बाद यहाँ पे हम लोग आते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा आ, क्या बोलूँ, यहाँ पे है फ्लेमिंगो और मैंने ये भी कल ही बनवाया है मेरे पापा से। ये जो है आप सब देख सकते हो, ये पापा ने बनाया है और मैंने कलर भी नहीं किया है, ऐसे ही रख दिया क्योंकि ऐसे ही अच्छा लग रहा था। ये भी मैंने बनाया है diy करके। आपको ये सारी चीज़ें रूम ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो भी बाद पे दिख जाएगा कैसे कैसे क्या क्या बनाया है। और मैंने ये भी अमूल का जो होता है ना उसका <laughs> ये पेंट करके ऐसे रख दिया है। उसके बाद we have one snake plant यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे है ये ये ना एक्चुअली यहाँ पे मेरा कपड़ा बैग ये सब है, बट ये लगता बहुत ब्यूटीफुल है क्योंकि यहाँ यहाँ का जो वाइब है ना उसके साथ मैच करता है। आई डोंट नो हाउ, मेरे मम्मी ने ला दिया था मेरे लिए ये, बट ये बहुत मैच कर रहा है मेरे पूरे रूम के वाइब के साथ। उसके बाद ये सारा भी अमूल का ही है, उसमें मैंने ऐसे, मैंने नहीं मेरी मम्मी ने ऐसे रिबन लगा के जो है वो रख दिया है। And then let's get down. उसके बाद यहाँ पे भी फ्लावर है, ऐसा ही मैंने रख दिया क्योंकि वो एक्स्ट्रा पड़ा हुआ था। इसके बाद यहाँ पे मैंने ये गोल्डन कलर का रख दिया to balance out all the things because You know पूरा कलरफुल हो गया था तो मैंने ये यहाँ पे रख दिया। उसके बाद ये मेरा एक, क्या बोलूँ स्ट्रॉग काइंड ऑफ़ कुछ है बट मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया because मैं ज़्यादा नहीं लगाती हूँ वो। सो मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया। यहाँ पे टूल है टूल के ऊपर ये लगा के रख दिया। उसके बाद वी हैव रबर प्लांट यहाँ पे। ही है मेरा जो छोटा सा सेटअप कह लो। आजकल मैं यहीं पे शूट करती हूँ। सो या यहाँ पे ये है, ये एक इंटरेस्टिंग पार्ट है। कलरफुल मैंने इसीलिए चूज़ किया। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मेरा जो पर्सनालिटी है, वो बहुत ज़्यादा कलरफुल है okay if you guys know me personally मैं बहुत ज़्यादा फन लविंग हूँ और आपने मेरा व्लॉग्स देख के तो पता कर ही लिया होगा कि मैं कितनी हंसती रहती हूँ। सो या कलरफुल और मेरे को 2021 कलरफुल बनाना है। इसीलिए भी मैंने अपना रूम सारा कलरफुल किया। और यहाँ पे मेरा रिंग लाइट है। उसके बाद मैं यहाँ पे दिखा देती हूँ। ओ ओ, गिर गया। ये मेरा वैनिटी है। अभी वैनिटी नहीं दिखाते। गंदा है बहुत ज़्यादा। सो या बहुत सारी ओ पैसा भी है। <laughs> सो या यहाँ पे लिपस्टिक्स है भर भर के। उसके बाद नेल पॉलिश है। यहाँ पे मेकअप का सामान पे बहुत सारा सामान है रख देते हैं अभी। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पे, ये कॉर्नर पे। यहाँ पे एज यूजुअल एक प्लांट है। उसके बाद ये ना पानी खाने वाला मटका होता है ना, वो मटका था बट इसको पेंट करके कितना सुंदर लग रहा है। ये भी DIY है। सो या ये प्लांट है यहाँ पे। उसके बाद उठते ही ये मेरा विंडो है जहाँ से सनलाइट आता है, बहुत अच्छा। और मैं यहीं से बैठ के इधर शूट करती हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे है प्रोडक्ट्स जो मुझे ब्रांड ने भेजे, ये बंद कर देती हूँ मैं। ब्रांड ने भेजे वो वहीं पे था। उसके बाद यहाँ पे मेरा योगा मैट है। इधर आते हैं हम लोग। यहाँ पे भी DIY है और यहाँ पे मैंने दो प्लांट्स रखे हैं, बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हैं, है ना। सो या और यहाँ पे ना क्या है आप सभी को जो मेरा ट्रांस ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो आएगा उस पर दिख जाएगा कि यहाँ पे क्या है। अभी मैं नहीं दिखा रही हूँ, ठीक है ना। तो उसके ऊपर यहाँ पे मेरा प्लान्स लिखा होता है, मेरे को क्या क्या शूट करना है, अभी नहीं दिखाऊँगी, ठीक है। <laughs> उसके बाद ये भी DIY किया है मैंने, बट ये अभी ऐसा हो गया है, इट्स ओके, मैं बाद में कर लूँगी इसको। सो, बेड के कॉर्नर पे फ़र्स्ट थिंग जो है मेरा कैंडू बेबी। <laughs> मैंने ये इसको अभी पेंट किया है, अभी ये भी कल बनाया था मेरे पापा ने, ठीक है? प्रिंट आउट करवाया था मैंने ये, क्योंकि ये मुझे कैंडी का याद दिलाता है <laughs> मेरा कैंडी। और यहाँ पे मैंने ऐसे ही कप रख दिया था because ना ये ना थोड़ा सा यहाँ से टूट गया है और मेरे को वेस्ट नहीं करना था ये, मुझे बहुत पसंद है इसका जो डिज़ाइन है वो सारा चीज़ें, तो इसीलिए यहाँ पे रख दिया। और यहाँ पे मेरा जो है मिनी शो, मिनी शो क्या बोल रही हूँ, मिनी शो का <laughs> जो है आ, ये है। और इसमें मैं सारे कोलैब्स जो मैं करती हूँ उसके डिटेल्स लिख के रखती हूँ। नीचे वाला दीक्षा ने मुझे दिया है, मेरी बेस्ट फ्रेंड, सो उसमें मैं पर्सनल लाइफ का लिखती हूँ, ठीक है। सो ये कैंडल जो है क्यूट वाला हार्ट शेप, ये भी मिनी शो का है। उसके बाद यहाँ पे फ्लावर है, किसी हॉल में शायद मैंने दिखाया था आप लोगों को ये फ्लावर। बाय the way मेरे पापा ने बनाया, आप लोगों को पता है, मेरे पापा ने बना के दिया है और मैंने कलर किया है। ये भी ये इसका शायद मैंने रिकॉर्ड नहीं किया और <laughs> क्योंकि अंदर मैंने कलर नहीं किया है, मैं बहुत आलसी हूँ। I know I know, thank you. So यहाँ पे मेरा सारा स्किन केयर का है, ये मुझे ब्रांड ने भी भेजा है। ये मैं अभी मॉइस्चराइजर यूज़ कर रही हूँ तो ये यहाँ पे है। बहुत सारी चीज़ें यार, वो भी ब्रांड ने भेजी है मेरे को। और इसमें पूरा परफ्यूम है, आप सभी को पता है मैं परफ्यूम की दीवानी हूँ, किसी दिन दिखाऊंगी। और यहाँ पे भी डियो है, शायद ये डियो है, ये मेरा टोनर, अभी मैं ये यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद ये क्या है, गुड वाइब्स का स्क्रब है। और डेली जो मैं यूज़ करती हूँ ना वो यहीं पे होता है, बट दिखा देती हूँ। इसमें भी मैंने कलर नहीं किया है। हम बेड भी दिखा देते हैं, ठीक है। और ये बेड है, यहाँ पे मैं लैपटॉप यूज़ करती हूँ, सोती हूँ, उठती हूँ, कुछ भी करती हूँ यहीं पे करती हूँ, ठीक है। सो या ये है। उसके बाद मैं यहाँ पे दिखा देती हूँ, ये लाइट्स मैंने लग, लगाई है, बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। बाय the way मैंने ये भी पेंट किया है, कैसे पेंट किया है आ, आपको दिख जाएगा मेरे ट्रांसफॉर्मेशन वाले वीडियो में, सो स्टे ट्यून्ड। और ये कैसा लग रहा है बताओ मेरे को, बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है ना, मुझे पता है लग रहा है। <laughs> सो, यहाँ पे जो बेड है, ठीक है, ये बेड है, बेड के ऊपर मेरा फोटो है, स्केच है, ओ, मुझे ये बहुत पसंद है। <laughs> मैं self obsessed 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 I don't know क्या बोलते हैं वो हूँ। और यहाँ पे एक घड़ी है, यहाँ पे पता नहीं क्या बोलते हैं इसको। और इसके पीछे ना टन जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती है वहीं यहीं पे रखती हूँ मैं। I know सभी के घर में ऐसा एक कॉर्नर होता ही है। So yeah guys that's it for today I hope आप लोगों को मेरा ये रूम ट्रांसफॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हुए तो please give it a big thumbs up and do not forget to subscribe to my channel और उसके बाजू में एक छोटू सा बेल आइकन है, उसे भी दबा देना ताकि मैं जब जब भी वीडियो डालूँ आप सभी के पास मेरा नोटिफिकेशन पहुंच जाए, ठीक है? अब मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।